दोस्तों, इस वीडियो में मैंने पिछले पांच बार के जनरल इलेक्शंस का पूरा डेटा कलेक्ट किया है। इसका मतलब है 1999 से लेकर 2019 तक जितने भी जनरल इलेक्शंस हुए हैं, उस समय, उसके पहले और उसके बाद बाजार इलेक्शंस के दिन कैसे रिएक्ट करता है, इसकी पूरी डीप रिसर्च मैंने की है, जो मुझे लगता है अगर आप इन्वेस्टर हो या ट्रेडर हो, बाजार से जुड़े हुए, बहुत ज्यादा इंफॉर्मेटिव रहने वाली है। इसके अलावा हम चर्चा करेंगे किस टाइप की STRATEGY को अवॉइड करना है इस समय और किस टाइप की STRATEGY शायद हम यूज कर सकते हैं सेफ्टी के साथ। इस तरह की बहुत सारी इंफॉर्मेशन आपको आज मैं देने जा रहा हूं। आइए चर्चा करते हैं। ये है हमारी प्रेजेंटेशन जिसमें मैंने सारे डेटा को कंपाइल कर दिया है आपके लिए। आइए आगे बढ़ते हैं, पहले डेटा देखेंगे, उसके बाद कंक्लूजन निकालेंगे और पॉसिबल स्ट्रेटजीज की चर्चा करेंगे। तो इस तरह से सारी चीजें डिस्कस होंगी। आइए मूव ऑन करते हैं। सबसे पहले अगर आप देखोगे पीरियड ऑफ स्टडी, यानी हमने कौन-कौन से टाइम फ्रेम में पढ़ाई की है। तो जैसा मैं कह रहा था कि मैंने 1999 से लेके 2019 तक जितने भी इलेक्शंस है उनकी एनालिसिस की है। इसमें एक अच्छी बात क्या है कि कभी यहाँ पे बीजेपी जीती है, कभी आपकी यूपीए जीती है, तो दोनों पार्टी का मिक्सचर रहा है, तो हमारा डेटा बैलेंस निकल के आएगा, कोई दिक्कत नहीं है। देखो, जब भी इलेक्शंस के नतीजे उस डेट को उस डेट के सात दिन पहले सात दिन बाद, जो यहां पे लिखा है सात दिन पहले सात दिन बाद बाजार कैसा रिएक्ट करता है, पंद्रह दिन पहले पंद्रह दिन बाद कैसा रिएक्ट करता है, तीस दिन पहले तीस दिन बाद कैसे रिएक्ट करता है। तो आप ऐसे समझो कि मान लो इलेक्शन की डेट ये है, तो सात दिन पहले का रिएक्शन, पंद्रह दिन पहले का रिएक्शन, तीस दिन पहले का रिएक्शन, सात दिन बाद का रिएक्शन, पंद्रह दिन बाद का रिएक्शन, तीस दिन बाद का रिएक्शन। तो इस तरह से हमें पूरी पिक्चर समझ में आ जाती है कि इलेक्शंस के आसपास शॉर्टर टर्म में, मीडियम टर्म में, लॉन्ग टर्म में बाजार कैसा प्रदर्शन करता है। अच्छा, इसके लिए मैंने दो डेटा देखने की कोशिश की। एक एवरेज रिटर्न की बाजार ऑन एवरेज कितना रिटर्न देता है डेली रिटर्न्स के तौर पे, ताकि हमें पता चल जाए कि यार अगर डेली रिटर्न आपके इलेक्शंस के आसपास बढ़ता है तो आपको समझ में आ जाएगा कि इलेक्शंस का प्रभाव हो रहा है। और दूसरा डेटा जो मैंने देखा है कि वो है कितनी ज्यादा वॉलेटिलिटी बढ़ती है। इस समय हम और आप चर्चा कर रहे हैं वॉलेटिलिटी बढ़ रही है, VIX बढ़ रही है, तो उसको भी डेटा के तौर पर मैं देख रहा हूं। यहां पे आपके स्क्रीन पे सबसे पहले एवरेज रिटर्न है, डेली एवरेज रिटर्न। अगर आप ओवरऑल पांचों साल के देखो चाहे किसी भी साल के देखो, इसका कंक्लूजन मैं आपको बता दूंगा। यहां पर आपकी स्क्रीन पे डेली रिटर्न्स आपको नजर आ रहे हैं। अगर आप समरी में देखोगे सात दिन पहले, जैसे ही इलेक्शंस की डेट जितनी नजदीक आती है उसके एक हफ्ते पहले से बाजार में ना बड़े-बड़े मूव्स आना शुरू हो जाते हैं। तीस दिन पहले थोड़े कम मूव रहते हैं, पंद्रह दिन पहले नॉर्मल रहता है, सात दिन बाद से बहुत ज्यादा बड़े मूव आते हैं। लेकिन अगर आप लॉन्गर टर्म में एक पिक्चर देखोगे ना, एक हफ्ता पहले एक हफ्ता बाद तो बड़ा रिस्पॉन्स देता है बाजार, बड़े मूव करता है, डेफिनेटली करता है। पंद्रह दिन पहले पंद्रह दिन बाद भी बड़े मूव करता है। लेकिन ओवरऑल अगर आप एक महीने का देखोगे ना, तीस दिन का, तो आपको देखने मिलेगा ऐसा कोई बहुत बड़ा इंपैक्ट नहीं होता। वॉलिटिलिटी हाई होती है, लेकिन बाजार पे ऐसा कोई बहुत बड़ा रिटर्न के अनुमान से बहुत बड़ा इंपैक्ट नहीं पड़ता है, मतलब रिटर्न में कोई बहुत बड़ी जंप या बहुत बड़ी ड्रॉप नहीं आ जाती है। इसका कंक्लूजन क्या है? इसका कंक्लूजन ये है कि election शॉर्ट टर्म इवेंट है, लॉन्ग टर्म में बाजार पे इसका ऑलमोस्ट कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है, बाजार जैसा चल रहा था ऑलमोस्ट वैसा चलता है। अच्छा, इसमें कंडीशन क्या है? कंडीशन ये है कि यार कुछ बिल्कुल ही बदल ना जाए, जैसे क्राइसिस ना आ जाए। अगर क्राइसिस आ जाती है तो आपको फिर चीजों में बदलाव देखने को मिलता है। उसके अलावा नॉर्मल टाइम में इलेक्शंस का लॉन्गर टर्म में प्रभाव बाजार पे इतना ज्यादा सिग्निफिकेंट नहीं है, सिर्फ शॉर्टर टर्म में प्रभाव है। अच्छा, यहाँ पे मैंने अब वॉलेटिलिटी की चर्चा की है, वेरिएंस से कैलकुलेट किया है। अगर आप वॉलेटिलिटी देखोगे तो बिल्कुल क्लियर कट है, जो आपको इंडिया विक्स बता रही है वही डेटा आपको वॉलेटिलिटी का डेटा पिछले पांच बार का बता रहा है कि जितना नजदीक आप इलेक्शन में जाते हो ना, आपकी वॉलेटिलिटी बढ़ती हुई नजर आती है। इसका मतलब है जो वॉलेटिलिटी होती है, आईवी, इंप्लाइड वॉलेटिलिटी, जिससे हम कैलकुलेट करते हैं, विक्स एक्चुअली में है क्या? विक्स कुछ भी नहीं है, निफ्टी की आईवी है, निफ्टी की इंप्लाइड वॉलेटिलिटी है। आप कहोगे सर इतना मुश्किल शब्दों का यूज क्यों कर रहे हो? देखो मेरी गलती नहीं है, एक तो ऑप्शंस खुद भी कॉम्प्लिकेटेड है और ऐसे शब्द हैं उसमें। दूसरी बात है, अगर सरल शब्दों में मैं बात कहूं ना कि इलेक्शंस के जितना नजदीक आप ऑप्शन खरीदने की कोशिश करते हो, या अच्छी हिंदी में बोलूं तो चेष्टा करते हो, उतना ही महंगा आपको ऑप्शन मिलता है, उतनी ज्यादा कीमत आपको चुकानी पड़ती है ऑप्शंस में। अच्छा, आप खुद भी सोचो, अगर आप ऑप्शन बायर हो और आप किसी भी चीज के खरीदार हो, और आप हमेशा कोशिश करोगे कि कोई भी चीज मैं सस्ते दाम पे खरीदूं, लेकिन क्या सेलर आपको सस्ते दाम पे बेचेगा? नहीं। अगर आप इलेक्शंस के बहुत नजदीक आके ऑप्शन खरीदने की कोशिश करोगे तो सेलर आपको महंगे ऑप्शंस बेचेगा। ये कहानी आपको इधर वेरिएंस से नजर आ रही है। तो विक्स, वेरिएंस, आईवीज, इनका रोल कुछ इस तरह का निकल के आता है। लेकिन लॉन्गर टर्म में यहाँ पे एक बहुत जबरदस्त डेटा निकल के आता है और इस डेटा को मैं एक और ग्राफ से भी दिखाऊंगा कि यार लॉन्गर टर्म में अगेन आप देखोगे ना तीस दिन के बाद तो गिर जाती है, वेरिएंस कम हो जाता है, मतलब वॉलेटिलिटी कम हो जाती है, मतलब ऑप्शन की प्राइसेस रेगुलर हो जाती है। अगर ग्राफिकल टर्म्स में बोलूं ना तो ऑप्शंस की प्राइसेस ऐसे राइज करती है इलेक्शंस के समय के बाद, फिर डिप हो जाती है, नॉर्मल आ जाती है। तो किसी ने मान लो एक एग्जांपल देता हूं, उदाहरण देता हूं, चार तारीख को इलेक्शंस के नतीजे हैं, किसी ने एक तारीख को, वैसे एक तारीख को छुट्टी है, मान लो आज ही इकतीस तारीख को किसी ने ऑप्शंस खरीद ली और उसने खरीद ली अगले एक महीने बाद की, मान लो आपने खरीद लिया जून अंत की, तो क्या होगा, आपने खरीदी है बहुत महंगे दाम पर, अब बाजार आपके डायरेक्शन में जाए चाहे ना जाए, वो वॉलेटिलिटी गिरने की वजह से ना आपकी ऑप्शंस की प्रीमियम घट जाएगी और आपका नुकसान हो जाएगा। इसलिए <laughs> ऑप्शन बाइंग के लिए आपको इलेक्शंस के दिन बहुत बड़े मूव चाहिए, वरना फिर समस्या है। अच्छा, क्या बड़े मूव आते हैं, इसका भी एनालिसिस हम यहाँ पे करेंगे, बट यहाँ तक है, ये मेरी ऑब्जर्वेशन थी। तो ऑब्जर्वेशन मैंने आपको पहले ही बता दिया, यहाँ पे मैंने ऑब्जर्वेशन लिख भी दिया कि यार शॉर्टर टर्म में वॉलेटिलिटी बढ़ती है लेकिन लॉन्गर टर्म में नॉर्मल हो जाती है। इसका मतलब है ऑप्शन ट्रेडर के लिए ये समझना है कि छोटे समय के लिए अगर आप इलेक्शंस के नजदीक ऑप्शन खरीदोगे, महंगे में खरीदोगे, बॉस वो सस्ती खुद ब खुद हो जाएगी, उसके लिए बाजार को मूव करना नहीं है। आप लोग का पूरा फोकस रहता है यार time decay, time decay, time decay, options में टाइम डिके है। नहीं, ऑप्शंस में ना ही सिर्फ टाइम डिके, ऑप्शन में वॉलेटिलिटी का बहुत बड़ा इंपैक्ट है। इनफैक्ट इलेक्शंस के आसपास वॉलेटिलिटी का इंपैक्ट हो सकता है आपके टाइम डीके के इंपैक्ट से ज्यादा हो। ओवरऑल ऑप्शंस को कम से कम चार से पांच चीजें इंपैक्ट करती है, लेकिन एज अ ट्रेडर हमारा पूरा फोकस यही याद रहता है, ऑप्शन खरीदूंगा टाइम डीके होगा, ऑप्शन बेचूंगा टाइम डीके पास पैसा आएगा। नहीं यार, और भी चीजें हैं, वॉलेटिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट है। और कुछ नहीं तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको इतना मोटिवेट कर दूं कि ऑप्शंस को और कौन से फैक्टर इन्फ्लुएंस करते हैं, इसकी रिसर्च करने का आपको मन कर जाए, मैं उसमें भी अपने आप को सफल मानूंगा। वॉलेटिलिटी का इंपैक्ट है। एनीवेज आइए देखते हैं इलेक्शंस के आसपास अगर आप देखोगे on a day of election, जैसे मैं कह रहा था ना, अगर आप इलेक्शंस के बिल्कुल पहले ऑप्शंस खरीदते हो, if you are option buyer, तो आपको क्या चाहिए? बहुत बड़े मूव चाहिए, अच्छे खासे बड़े मूव चाहिए। और बड़े मूव कब आएगा इलेक्शंस में? जब कुछ ऐसा हो जाए जिसको किसी को उम्मीद नहीं थी। क्या ये मैं खुद से बोल रहा हूं? नहीं, यहाँ पे मेरे पास डेटा है। अगर आप इस डेटा को देखोगे तो 2004 और 2009 को छोड़ दो, उसके बाद किसी भी इलेक्शन में, इनफैक्ट हम यहाँ पे 1991 तक भी गए थे क्योंकि सरकारें जल्दी जल्दी पलट रही थी ना, अगर आप वहां से देखोगे तो इलेक्शंस के दिन, जिस दिन इलेक्शन अनाउंस होता है, बहुत बड़े मूव नहीं आते हैं, नहीं आते हैं। इनफैक्ट मोदी जी के आने के बाद 2014 2019 में देखोगे तो एक परसेंट तक का मूव आया है और ऊपर से 2019 पे तो गिरा भी था उस दिन, मतलब उस दिन का मतलब है जिस दिन इलेक्शन अनाउंस हुआ था। अच्छा, अगर उस दिन बाजार बनता तो उसके एक दिन के बाद का डेटा यहाँ पे लिया गया है, तो ये चीज ध्यान रखेगा। तो ओवरऑल इलेक्शंस के दिन बहुत बड़े मूव नहीं आते हैं, अगर आप ओवरऑल डेटा देखोगे, ये ध्यान रखो। तो सोचो उस ऑप्शन बायर्स के जिसने सोचा था कि इलेक्शन के दिन बड़ा मूव आएगा, उसने बहुत महंगे दरों पे ऑप्शन खरीद लिए, बड़ा मूव नहीं आया। मान लो एक परसेंट का मूव आया, एक परसेंट का बिल्कुल बड़ा मूव मत मान लेना कि निफ्टी 200 पॉइंट बढ़ गई या 200 पॉइंट गिर गई, ये बड़ा मूव नहीं होता है इलेक्शंस के समय। दो परसेंट से अधिक का मूव मैं कहूंगा बड़ा मूव है, लेकिन नहीं आता है, जनरली नहीं आता है। तो क्या होगा, आपकी ऑप्शन पूरी डिके हो जाएगी और नुकसान हो जाएगा बायर को। पिछली बार 2019 में बिल्कुल यही हुआ था, इनफैक्ट उस दिन तो बाजार गिर भी और गया था, आप देख सकते हो यहाँ पर। अच्छा, 2004 पे बड़ी गिरावट आई थी, इसका कारण था कि यार लोग मान के चल रहे थे यूपीए की सरकार नहीं आएगी और यूपीए की सरकार आ गई, यानी बड़े मूव के लिए आपको सरप्राइज चाहिए। मतलब मैं कहना चाहता हूं इस बाजार ने क्या डिस्काउंट करके रखा है, बाजार ने डिस्काउंट करके रखा है कि बॉस भाजपा आ रही है, बीजेपी आ रही है, मोदी आ रहे हैं और मेजॉरिटी के साथ आ रहे हैं। बाजार को झटका कब लगेगा कि मोदी जी ना आए, अगर मोदी जी नहीं आते या पूर्ण बहुमत से भी नहीं आते हैं तो झटका लग जाएगा, फिर बाजार गिरावट देगा और बड़ी गिरावट भी दे सकता है, उस समय बड़े मूव आ सकते हैं। ये सिनेरियो होना चाहिए तब जाके बड़े मूव आएंगे। दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार नौ में भी बड़े मूव आए थे, लेकिन उसका रीजन ये था कि हम दो हज़ार आठ के, अ, क्राइसिस के बाद निकल रहे थे और फिर से यूपीए टू सिलेक्ट हुई थी, तो बाजार को एक स्टेबिलिटी मिली थी और क्राइसिस में वैसे भी बाजार पूरे क्रैश हो चुके थे, बहुत बुरा हाल था दो हज़ार आठ का। जिनको नहीं पता है प्लीज दो हज़ार आठ के क्रैश के बारे में पढ़ो, उसकी वजह से बाजार खुश थे। उसके अलावा देखो बड़े मूव नहीं आते हैं, तो बड़ा मुश्किल है ऑप्शन बाय, मतलब लॉटरी टाइप का सिस्टम हो जाएगा आपका अगर आपने बिल्कुल इलेक्शंस के पहले कोई कॉल ले ली या कोई PUT ले ली। ओवरऑल अगर आप यहां से देखोगे कि इलेक्शंस की साइकिल में कैसा परफॉर्म किया, ये इंटरेस्टिंग है। इलेक्शंस के दिन भले ही बड़ा मूव नहीं आता है, लेकिन आपको जो चीज समझनी है कि इलेक्शंस जिस दिन अनाउंस होता है ना, उसके पहले से मूव आने लगते हैं। अगर हमारे बाजार में भी मूव देखोगे तो इलेक्शन कमीशन ने आप डेट अनाउंस किया था लगभग सोलह मार्च को। अगर आप सोलह मार्च के पहले चले जाओगे ना तो मूव तो हमारा दिसंबर स्टेट इलेक्शन से ही आना शुरू हो गया है। तो बाजार इतना चालाक हो गया है कि बेसिकली रुकता नहीं है कि इलेक्शंस के दिन अब मैं रिएक्ट करूंगा क्योंकि अब नतीजे आ गए। नहीं, यहाँ पे बहुत सारे स्मार्ट प्लेयर है जो कि पहले से अपनी पोजीशन डाल देते हैं। और इनफैक्ट अगर आपने मेरी प्रीवियस वीडियो देखी थी जहां पे हमने प्रोप्राइटरी ट्रेडर्स के पूरे डेटा की पोल खोली थी, तो आपको पता था प्रोप्राइटरी ट्रेडर्स ने इलेक्शंस के पहले क्या जबरदस्त खेल खेला और क्या जबरदस्त नोट छापे हैं एक्सपायरी तक। तो बेसिकली बाजार तेज है, नतीजे आने का वेट नहीं करता, उसके पहले से पोजीशन बनाने लगता है। तो अगर किसी को लगता है नतीजों के बाद या नतीजों के एक दिन पहले पोजीशन बना के मैं मूव पकड़ लूंगा, ऐसा नहीं है बॉस, लंबा व्यू चाहिए, चाहिए लंबा व्यू। बाजार भाई चेस गेम है यार, चेस जैसा गेम है। अगर आपका अपोनेंट कोई चाल चल रहा है तो आपको उसके विपरीत ऐसी चाल चलनी है कि उसकी चाल कट जाए। लड़ाई है, युद्ध है, मजा आ रहा है। ना ही सिर्फ वहां पे इलेक्शन में युद्ध है, यहाँ पे भी युद्ध है। एनीवेज, यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग फैक्ट्स मैंने आपके सामने रखे हैं कि यार डिफरेंट डिफरेंट प्राइम मिनिस्टर्स के अंदर बाजार ने अगर आप हजार रुपए लगाते उनके टर्म के शुरुआत में, आप टर्म की शुरुआत चाहे पांच साल की हो चाहे पांच साल से कम किया हो, वो सारा डेटा यहाँ पर है, तो किस टाइप का बेसिकली आपको रिटर्न मिलते हैं हजार रुपए पे। तो आप देखोगे मोदी जी के कार्यकाल में अगर दो हज़ार उन्नीस वाले आप हजार रुपए लगाते तो लगभग अठारह सौ तिरसठ यानी एटीन सिक्सटी थ्री रुपीज होके आते, जो कि मैं कहूंगा अच्छे रिटर्न है, ठीक ठाक रिटर्न है। मनमोहन जी ने अच्छे रिटर्न दिए थे। अगर आप यूपीए टू की बात करोगे और यूपीए टू में आपने देखा भी कि बाजार काफी खुश था, बड़ा रिटर्न दिया, तो आप देखोगे आपकी कैपिटल लगभग टू पॉइंट सेवन टाइम्स हो जाती। इंटरेस्टिंग फैक्ट लगा इसलिए मैंने डाल दिया, नॉट दैट कि इसका कोई प्रभाव पड़ेगा, बट बड़ा इंटरेस्टिंग था देखना कि यार कि, किस प्राइम मिनिस्टर के अंदर अगर मैं हजार रुपए डालता तो उसके कार्यकाल के शुरू में और उसके कार्यकाल के अंत में मेरे हजार रुपए कितने बन जाते। काफी इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हैं।
अच्छा, ओवरऑल कुछ सिनेरियोज की बात कर लेते हैं। देखो, बाजार इस समय डिस्काउंट कर रहा है कि भाजपा फुल मेजॉरिटी के साथ आ रही है, यानी 272 सीट से ज्यादा आ रही है। पर्सनली मेरा मानना है कि भाजपा अगर 272 सीट से ऊपर आएगी तो बाजार इतना ज्यादा नाराज नहीं होगा, फ्लैट हो जाएगा, बाजार को कोई समस्या नहीं है, बाजार खुश ही रहेगा ओवरऑल। ये एक अच्छा सिनेरियो है और होने की संभावना सबको लगी रही है कि भाजपा खुद से फुल मेजॉरिटी से आए, तो ये सिनेरियो में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। इनफैक्ट अगर सीट कहीं भाजपा की 330, 350 की तरफ आती है ना, तो बाजार रैली कर जाएगा। लेकिन क्या 350 तक आ सकती है? पता नहीं, मुश्किल है। 330 हो सकता है आ जाए। इन सिनेरियो में बेसिकली बाजार में जबरदस्त तेजी देखने को मिलेगी। आपको 320, 330 के ऊपर की सीट चाहिए तो बाजार बढ़िया रैली करेगा। अगर 272 से 300 के बीच में आती है, 272 से 300, 305, 310, ये भाजपा की मेजॉरिटी बाजार डिस्काउंट कर चुका है। इस केस में बाजार पे कोई रिएक्शन नहीं होगा, ऊपर नीचे करेगा, पूरे दिन में फ्लैट कर देगा और दोनों PUT वाले और कॉल बाय वाले दोनों बायर्स के पैसे खा जाएगा, डीके खाएगा बेसिकली उस दिन, ठीक है, ये काम करेगा। अच्छा, अगर एनडीए 272 सीट से कम आती है तो मतलब बीजेपी 272 नहीं आती है, लेकिन एनडीए की सरकार बन जाती है, गठबंधन वाली सरकार बन जाती है, लेकिन भाजपा स्वयं फुल मेजॉरिटी नहीं ला पाती है। ये सिनेरियो खराब है। इस सिनेरियो में बाजार में थोड़ी बहुत सेल ऑफ देखने को मिल सकती है और उसके बाद बाजार साइडवेज हो जाएगा। लेकिन अगर, अगर फुल मेजॉरिटी एनडीए भी नहीं बना पाती है और फिर बाकी एक्सटर्नल दलों का समर्थन चाहिए, जोड़ तोड़ की सरकार जिसमें भारत मतलब पहले तो पीएचडी करके रखा था, सारी सरकारें जोड़ तोड़ की होती थी, अगर ऐसा कुछ होता है तो उसमें बाजार में भारी गिरावट आएगी। और अगर भाजपा हार जाती है और इंडिया अलायंस जो भी है, इंडिया अलायंस, इंडिया अलायंस जो भी आप बोलो, अगर वो जीत जाते हैं तो, तो बाजार क्रैश हो जाएगा और बड़ा क्रैश हो जाएगा। फिर तो बाईस तीन सौ जो गैप छोड़ के आए ना हम लोग, बाईस तीन सौ, बाईस पाँच सौ का, वो गैप भी भर जाएगा। तो एनीवेज देखो, बाजार ने, मैं अगर अपना पर्सनल बताऊं तो अच्छी खबरें डिस्काउंट करके रखी है, बुरी खबर के साथ सरप्राइज आ सकता है जो कि रिस्की हो सकता है, लेकिन उसके आने की संभावनाएं बहुत कम है। तो ओवरऑल ये थी आपके पूरी डेटा। अभी हम स्ट्रेटजीज पे जाएंगे, लेकिन ये डेटा थी, ये पूरी चर्चा थी जो हमने यहाँ पर की है, किस तरह से बाजार प्रदर्शन करता है, कैसे वॉलेटिलिटी बढ़ती है, ऑप्शन बायर ऑप्शन सेलर्स में किसको फायदा है किसको नुकसान है, कब क्या नहीं करना चाहिए, ये सारे डेटा की हमने चर्चा कर लिया है। आइए दोस्तों अब यहाँ से चर्चा करते हैं स्ट्रेटजीज की। ओवरऑल हम डेटा देख चुके हैं इलेक्शंस के समय का, बट अब सवाल है कि स्ट्रेटजी किस तरह से फॉर्मुलेट करें, उसके लिए हमें कुछ और डेटा पॉइंट देखने हैं, स्पेशली विक्स रिलेटेड। देखो मुझे लगता है कि इलेक्शंस के समय जब आपके 4 जून को इलेक्शंस के नतीजे आ जाएंगे, क्लियर कट पिक्चर आ जाएगी, और अगर आपको सुनने को मिल जाता है कि भाजपा फिर से फुल मेजॉरिटी के साथ आ रही है तो विक्स में आएगी भारी भरकम क्रैश। ये नोट करके रख लो, विक्स क्रैश हो जाएगी। अच्छा, विक्स क्रैश होने से होगा क्या, मैं आपको बताता हूं। अगर आप यहां पे देखोगे, ये बहुत इंटरेस्टिंग चार्ट है। जनरली हम लोग शायद as a retail traders in chart को नहीं देखते हैं, लेकिन बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या बता रहा है ये सारी चर्चा मैं आपको इस समय करता हूं। सबसे पहले यहां पे देखो, आपका IV implied volatility. Implied volatility क्या होती है? आपकी जो विक्स है वो है क्या? हम लोग विक्स पे इतनी चर्चा कर रहे हैं, कह रहे हैं सर इस समय विक्स इतनी हाई है, क्या करें ये वो, लेकिन आपको समझना है पहले विक्स होती क्या है। विक्स आपकी इंप्लाइड वॉलेटिलिटी है, किसकी? निफ्टी की। ये बताता क्या है? अब सवाल ये बताता क्या है? विक्स आपको बताता है कि आने वाले तीस दिनों में बाजार कितना वॉलेटाइल रहने वाला है। कितने दिनों में? तीस दिनों में। ये नहीं बताता आज कितना वॉलेटाइल रहने वाला है, नहीं, आज की कहानी तो आपको पता है ना, कल देख लो आज देख लो, दोनों को कंपेयर कर लो, पता चल जाएगा कितनी वॉलेटिलिटी है। तो आज की नहीं बताता है, आने वाली वॉलेटिलिटी बताता है। इसका मतलब है अंग्रेजी में बोले तो एक्सपेक्टेड वॉलेटिलिटी बताता है, ना कि एक्चुअल वॉलेटिलिटी। दोनों में फर्क है। ये बताता है कि क्या हो सकता है, बाजार कितना भाग सकता है, कितना गिर सकता है, सकता है। ये नहीं बताता कितना गिरेगा, कितना नहीं गिरेगा, कितना बढ़ेगा, नहीं, एक्सपेक्टेशन बताता है। अब जब विक्स इतनी हाई है तो बाजार अनुमान लगा रहा है कि अगले तीस दिनों तक बहुत हाई वॉलेटिलिटी रहेगी, लेकिन क्या बाजार सही है? और आंसर मेरे हिसाब से है नहीं। देखो, ये ओवरऑल मेरी एनालिसिस है तो मैं ही अपने व्यू पॉइंट बताऊंगा और हो सकता है आपकी ओपिनियन अलग हो, है ना, दोनों लोग डिफर कर सकते हैं, लेकिन मेरी ओपिनियन इस डेटा के बेसिस पे है। सबसे पहले बाजार की विक्स बता रही है कि आने वाले तीस दिनों में वॉलेटिलिटी बढ़ेगी, लेकिन वॉलेटिलिटी बढ़ी किस लिए है? इलेक्शंस की वजह से। इलेक्शंस के नतीजे कब है? चार जून को। तो चार जून के बाद अगर नॉर्मल नतीजे आते हैं और बीजेपी हारती नहीं है या मेजोरिटी के साथ वापस आ जाती है, तो फिर विक्स का इतना हाई रहने का कोई मतलब नहीं है, विक्स वहां से क्रैश हो जाएगी। अब विक्स क्रैश हो जाएगी तो होगा क्या, आईवी गिरेगी, आईवी सबकी गिर जाएगी, चाहे आप स्टॉक्स ले रहे हो, चाहे आप nifty banknifty ट्रेड कर रहे हो, आईवी गिर जाएगी। आईवी गिरने से होगा क्या, ऑप्शंस की प्रीमियम गिर जाएगी, क्योंकि ये जो विक्स है या जो आईवी है दोनों एक्चुअली में सिमिलर ही है। विक्स एक तरह की आईवी है, इंप्लाइड वॉलेटिलिटी है। तो विक्स कैलकुलेट होती कैसे है? ऑप्शन के प्रीमियम से, ऑप्शन की प्राइसेस से। तो अगर आप देखोगे इलेक्शंस में अनसर्टिनिटी है, हम और आप कितना पोर्टफोलियो है, छोटा है ना यार, एक करोड़, दो करोड़, पांच करोड़, दस करोड़, दस लाख, बीस लाख, कितना ही होगा, दस करोड़ से ज्यादा का तो पोर्टफोलियो आपका हमारा नहीं है ना। लेकिन अगर आप बड़ी संस्थाओं की बात करो, किसी एलआईसी की, किसी एसबीआई की, उनका पोर्टफोलियो तो लाखों करोड़ का है और वो उनका खुद का पैसा नहीं है, वो तो क्लाइंट का पैसा है। अब अगर एक बात मानो कि ठीक है यार, सबको पता है भाजपा जीत रही है, क्या एक परसेंट तो चांस है ना भाजपा हार जाए, एक परसेंट चांस है ना। मान लो एक परसेंट चांस है कि भाजपा हार जाती है और आपका एक लाख करोड़ का पोर्टफोलियो है जो कि क्लाइंट के पैसे से बना है और आप एक संस्था हो, तो आप बाजार तो क्रैश हो जाएगा, तो आपका लाख करोड़ का पोर्टफोलियो भी क्रैश हो जाएगा, दस परसेंट भी गिर जाता है तो दस हजार करोड़ का नुकसान होगा। तो भाई इन्वेस्टर जो बड़े बड़े एच एन आई हैं वो तो आएंगे, पूछेंगे ना कि यार तुम्हें नहीं पता था एक परसेंट चांस है, क्या तुमने इसके लिए कुछ किया नहीं, तुम्हें नहीं पता था यहां से बच के चलना है, है ना। और कोई भी फंड मैनेजर ये सुनना नहीं चाहेगा। तो वो क्या करते हैं, इलेक्शंस के पहले अपनी पोजीशंस या पोर्टफोलियो को हेज करते हैं। हेज करने का मतलब क्या है, या तो PUT खरीदते हैं या फ्यूचर खरीदते हैं, या इससे भी कॉम्प्लिकेटेड काम कर सकते हैं, और भी कॉम्प्लिकेटेड चीजें होती है, बट सिंपल शब्दों में या तो फ्यूचर बेचेगा या तो PUT खरीदेगा। अब जैसे ही PUT खरीदेगा तो PUT की डिमांड बढ़ जाएगी, डिमांड बढ़ जाएगी तो प्राइस बढ़ जाएगा, जैसे ही प्राइसेस बढ़ जाएगा तो अपने आप वॉलेटिलिटी बढ़ जाएगी, विक्स राइज कर जाएगी, क्योंकि ऑप्शन प्रीमियम और विक्स में डायरेक्ट कोरिलेशन है, उसी से कैलकुलेट होती है। तो विक्स जो राइज हो रही है वो PUT की प्रीमियम, और PUT की प्रीमियम बढ़ेगी तो कॉल की प्रीमियम भी बढ़ेगी, ऐसा तो नहीं है कि एक ही की बढ़ेगी, नहीं, दोनों की एक साथ बढ़ती है, एक फॉर्मूला से डिराइव होता है, ठीक है, जिसको कहते हैं PUT कॉल पैरिटी। अब दोनों की प्रीमियम बढ़ेगी तो विक्स बढ़ेगी। अब एक बात बताओ यार, इलेक्शंस के बाद उनको पोर्टफोलियो हेज करने का थोड़ी कुछ रहता है, उसके बाद तो नतीजे आ गए, फिर वो अपनी हेजिंग पोजीशन को काटेगा, काटेगा तो बेचेगा तो सप्लाई बढ़ेगी, प्रीमियम सस्ती होगी तो विक्स अपने आप गिर जाएगी, तो विक्स क्रैश हो जाएगी। अब ये विक्स क्रैश होने की वजह से ऑप्शन प्रीमियम क्रैश हो जाएगी। तो अगर आपने ऑप्शन बाय किया था तो अगर बाजार कुछ नहीं करता है, मान लो आधा एक परसेंट ऊपर नीचे करके या एक परसेंट ऊपर नीचे करके क्लोज हो जाता है, तो भी अगर आपने इतनी हाई वॉलेटिलिटी पे खरीदी है ऑप्शन, महंगी खरीदी है, तो आपकी प्रीमियम डीके हो जाएगी। अब ये सेम कहानी आप देखो 2019 के इलेक्शंस में हुई थी। अगर एक बार आप निफ्टी 2019 पे नजर डालो, मैं आपको 2019 में ले चलता हूं। 2019 में देखो, एक महीने पहले बाजार ऊपर था, वहां से गिरा और एक हफ्ते पहले बाजार रिकवर कर गया, यानी महीने भर में फ्लैट था, जो वही डेटा जिसकी हमने अभी चर्चा की है। अब अगर आप यहां पे ध्यान दो तो विक्स को देखो, विक्स के साथ हुआ क्या 2019 का इलेक्शंस में, मैं आपको वापस ले चलता हूं और देखते हैं विक्स के साथ क्या हुआ। आप देखोगे इलेक्शंस के पहले पहले तक विक्स राइज की, 23 मई को आपके 2019 इलेक्शंस के नतीजे थे, उस दिन आप देखोगे विक्स में भारी भरकम क्रैश हो गई, विक्स पूरी क्रैश हो गई और आपका बाजार लगभग फ्लैट रहा, आधा परसेंट नीचे गिर गया, ऊपर नीचे बहुत किया, वॉलेटिलिटी हुई, लेकिन फ्लैट क्लोज हो गया। तो हुआ क्या होगा, ऑप्शन बायर्स जिसने PUT खरीदे, जिसने कॉल खरीदे, दोनों की प्रीमियम खत्म हो गई, डीके हो गई होगी, ये हुआ होगा। तो बेसिकली ये एक रिस्क है और मेरा मानना है इस बार भी लगभग ऐसा ही होगा, विक्स में फिर से क्रैश होगी। इस बार की भी विक्स देखोगे तो इलेक्शंस के पहले अचानक से राइज की है और यहां से इलेक्शंस के दिन या उसके बाद एक दो दिन के बाद क्रैश हो जाएगी आईवी।
अब ये चीज आप यहाँ पे भी देख सकते हो इस ग्राफ से, जिसमें हम लोग ने आईवी, हिस्टोरिकल वॉलेटिलिटी, अच्छा हिस्टोरिकल वॉलेटिलिटी होती है एक्चुअल वॉलेटिलिटी कि बाजार असली में कितना वॉलेटाइल है, और जैसे मैंने कहा जो आपकी विक्स है, आईवी है, वो बताती कि कितना वॉलेटाइल हो सकता है। दोनों में डिफरेंस बहुत ज्यादा बढ़ चुका है। इसका मतलब है बाजार बहुत बड़े मूव एक्सपेक्ट कर रहा है, जो बहुत बड़े मूव शायद ना आए, या पर्सनली मुझे लगता है आने की संभावना बहुत कम है, क्योंकि इतने बड़े मूव कब आएगा? इतने बड़े मूव तो तभी आएंगे जब भाजपा इलेक्शंस हार जाएगी। अगर भाजपा इलेक्शंस हार जाती है तो उसकी संभावनाएं तो बहुत कम है ना, तो इतने बड़े मूव को आप डिस्काउंट कर रहे हो तो पॉसिबली यहाँ पे ट्रैप करने की कोशिश हो रही है। इस तरह के मार्केट में कौन सी स्ट्रेटजीज हम यूज कर सकते हैं, और मैं आपको तीन स्ट्रेटजी दूंगा। सबसे पहली सबसे बेस्ट है, लेकिन आप लोग मानोगे नहीं। सबसे पहली स्ट्रेटजी है एफएनओ को अवॉइड करो। अगर आपको अब लगता है कि अब पोजीशन बना के मैं पैसा कमा लूंगा इलेक्शंस पे, तो आप गलत हो, क्योंकि जो बड़े खिलाड़ी हैं, आपको क्या लग रहा है निफ्टी ऊपर गया, नीचे गिरा, फिर ऊपर बढ़ा इतना तेज, फिर अभी वॉलेटाइल है, ये सारा गेम बड़े प्लेयर्स कर रहे हैं। अगर आपने मेरे पिछले कुछ वीडियो देखे थे जहां पे हमने प्रोप्राइटरी ट्रेडर्स की बात की थी, मैंने चर्चा की थी कि किस तरह से वो नोट छाप रहे हैं इलेक्शंस के समय अपनी इंफॉर्मेशन से। तो आप ऐसा कोशिश मत करो कि दो दिन पहले ही से कमाने की कोशिश करो, नहीं, बहुत मुश्किल है। अच्छा, ये बात मैं इसलिए नहीं कर रहा हूं, देखो मेरे लिए तो बहुत आसान है कि आप ये खरीद लो वो खरीद लो, क्या करोगे, कुछ नहीं। लेकिन मैं चाहता हूं कि यार एज अ रिटेल ट्रेडर ना, इस समय जब बड़े प्लेयर्स गेम खेल रहे हैं और सबके पास पता नहीं कौन कौन सी इंफॉर्मेशन है, उस समय आप आंख बंद करके बस आपको लगता है बीजेपी जीत जाएगी तो कॉल ले लो, आपको लगता है हार जाएगी तो PUT ले लो, मत करो, कुछ भी नहीं होगा और पैसे पूरे डीके हो जाएंगे। आपको लगता है दोनों ले लो, दोनों में भी डीके हो जाएगा। डीके इसलिए हो जाएगा क्योंकि जब आप PUT और कॉल दोनों खरीदते हो, होता क्या है, अगर वॉलेटिलिटी गिरेगी तो दोनों की प्रीमियम घट जाएगी और डबल लॉस होने लगेगा। तो उसके लिए आपको बाजार में बड़े मूव चाहिए, दो परसेंट से अधिक, तो दो परसेंट से अधिक मूव कभी आते हैं, बहुत कम। इलेक्शंस के समय आपने इतिहास देखा है कि इलेक्शंस के दिन जिस दिन नतीजे डिसाइड होते हैं, सिर्फ दो ही इलेक्शंस थे जिसमें ऐसे बड़े मूव आए, उसके अलावा नहीं आए। रिस्की है, ठीक है। तो एफएनओ पहले तो आप अवॉइड करो अगर हो सके तो। मैं चाहता हूं कि यार आप कैपिटल बचाओ थोड़ा सा, ठीक है। अगर आपको कुछ करना है तो यार इक्विटी में प्लीज ट्रेड करो, इक्विटी में शिफ्ट हो जाओ, क्योंकि लॉन्ग टर्म में कोई फर्क नहीं पड़ता। इक्विटी में आपकी लेवरेज नहीं है, इक्विटी आपका है। अब अगर आज नहीं मूव किया कल मूव कर जाएगा, अगर आज ही मूव किया तो पैसा बुक कर लोगे। दोनों केसेस में यहाँ पे आप कमा लोगे अगर आप इक्विटी में पोजिशनल ट्रेडिंग कर रहे हो तो। तो इक्विटी बेस्ट है, ये आप प्रेफर कर सकते हो, इसको आप अवॉइड करो, इक्विटी में शिफ्ट हो जाओ। अच्छा, जो कुछ ना कुछ करना ही चाहते हैं उनके लिए कुछ स्ट्रेटजीज हैं जो आप लगा सकते हो।
मैंने ये STRATEGY अपने हाइपोथेसिस जो मेरी एनालिसिस है उसके बेसिस पे लगाई है। मेरा मानना है कि यहां से आईवी ड्रॉप होगी तो मैं ऐसी STRATEGY लगाना चाहूंगा जो आईवी के गिरने पे पैसा बनाए। और दूसरा मेरा क्राइटेरिया है उस STRATEGY में अनलिमिटेड लॉस नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर अनलिमिटेड लॉस हो गया और बाजार में कुछ भी बाय चांस मैं गलत हो गया और भाजपा हार जाती है और सब गलत हो गए, बड़ी गिरावट आ जाएगी और वो संभले से संभला आपसे संभलेगी नहीं पोजीशन। तो क्या होगा कि हमें लिमिटेड डाउन साइड चाहिए। मुझे पहले से पता हो कि मैक्सिमम लॉस कितना है और वॉलिटिलिटी गिरने से मेरा पैसा बने। ये दो कंडीशंस में मुझे STRATEGY बनानी है। इस टाइप की STRATEGY आप शॉर्ट आयरन फ्लाई या शॉर्ट आयरन कॉन्डोर या फुल रेशियो स्प्रेड बना सकते हो हेजिंग के साथ। आइए दोस्तों, इस तरह की एक STRATEGY को हम चर्चा कर लेते हैं। मैं फुल रेशियो स्प्रेड्स की चर्चा करूंगा। ये STRATEGY मुझे काफ़ी पसंद है, इनफैक्ट मैंने यूज़ की भी है, लेकिन मैं आपको बता दूं यह पहले से बना के मैंने रखी हुई है। तो अगर आप कॉपी पेस्ट करना चाहते हो तो काम नहीं करेगा, क्योंकि ऑप्शंस की प्रीमियम बदल जाएगी और बाजार ऊपर नीचे काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा, फिर ये काम नहीं करेगी डायरेक्ट उस तरह से। लेकिन इस STRATEGY में आपको ये दिखाना चाहता हूँ किस तरह से एक STRATEGY जिसमें अनलिमिटेड रिस्क है आप उसको लिमिटेड कर सकते हो। आइए देखते हैं। सबसे पहले अगर मैं फुल रेशियो के स्प्रेड की बात करूं तो ये STRATEGY को लगाने का उद्देश्य बस यही है, क्योंकि इस STRATEGY में आपकी आईवी गिरने पर आपको प्रॉफिट होता है, डाउन साइड लिमिटेड है। इनफैक्ट इसकी जो रेंज भी आती है ना वो काफी अच्छी रेंज निकल के आती है, इसलिए हम इस STRATEGY का यूज कर रहे हैं। बस हमें लिमिटेड डाउन साइड बनानी पड़ेगी। इस STRATEGY में फिलहाल लगभग अगर आप यहां पर देखोगे इस STRATEGY को, यहां पर हमने कुछ ऑप्शंस के थ्रू बेसिकली आपको दिखाने के लिए कि किस तरह से ये एक STRATEGY का एक उदाहरण देने के लिए हमने आपको बताया कि अगर यहाँ पर 21,800 की एक कॉल ऑप्शन खरीदी है, 23,000 की दो कॉल ऑप्शन बेची है, ये हो गई कॉल रेशियो स्प्रेड। अगर आप 22,200 की एक PUT लेते हो और 22,000 की एक दो PUT बेचते हो, ये हो गई PUT रेशियो स्प्रेड। दोनों को कंबाइन करते हो, ये क्या हो गई फुल रेशियो स्प्रेड। इसको एक और नाम से बोला जाता है जिसे हम कहते हैं बैटमैन STRATEGY। इसको लगाने का उद्देश्य बस यही है कि बेसिकली ये ऑप्शंस जब VIX गिरती है, आईवी गिरेगी, ये पैसा बनाएगी। दूसरी इसकी रेंज बहुत अच्छी आती है, ये 21,500 से लेके देखो 23,500 तक सेफ है। इसका मतलब है लगभग 2000 पॉइंट की रेंज दे देती है ये STRATEGY, जो कि बहुत है। तो मुझे नहीं पता बाजार ऊपर जाएगा नीचे जाएगा, ELECTION में क्या करेगा, लेकिन अगर मेरे पास इतनी लंबी रेंज है तो मैं थोड़ा सा सेफली प्ले कर सकता हूं। लेकिन यहाँ पे रिस्क ये बनती है कि अगर किसी भी साइड नीचे के साइड मान लो एक ड्रॉप आ जाती है तो यहाँ पे तो अनलिमिटेड रिस्क है, फिर तो मेरा यार बड़ा नुकसान हो सकता है। तो मैं क्या कह रहा था, मैं सिर्फ उस STRATEGY का यूज करूंगा जिसमें आपकी लिमिटेड रिस्क हो, हेज हो, लिमिटेड डाउन साइड हो। तो इस STRATEGY को लिमिटेड डाउन साइड पे हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा। किस तरह से करेंगे? सबसे पहले अगर हम ऑप्शंस पे जाएंगे, सेम एक्सपायरी का यूज करना पड़ेगा। इस उदाहरण के तौर पर हमें सबसे पहले 21,400 की एक अगर हम PUT खरीद लेते हैं यहां पर, तो आप देखोगे इक्कीस चार सौ के PUT खरीदेंगे तो नीचे के साइड हेज हो गया, और अगर हम तेईस हजार छह सौ की एक कॉल खरीद लें, जो भी ब्रेक इवन है उसके सौ पॉइंट ऊपर की मैं कॉल ले रहा हूं और सौ पॉइंट नीचे की PUT ले रहा हूं। अगर हम इन दोनों को बाय कर लेते हैं तो आप देखोगे ये STRATEGY कन्वर्ट हो चुकी है और जो प्रॉपर बैटमैन STRATEGY लग रही है। अब आप देखोगे नीचे की रिस्क भी लिमिटेड है। अगर मान लो भाजपा हार जाती है और लोअर सर्किट लगा जाता है, बाजार दस परसेंट बीस परसेंट गिर जाता है, तीस परसेंट गिर जाता है, क्रैश हो जाता है, खत्म हो जाता है, तो भी मेरा रिस्क लिमिटेड है। मैं एक बार में इस पूरी STRATEGY में सात हजार से ज्यादा रुपए एक लॉट पर लूज नहीं कर सकता हूं, चाहे बाजार लोअर सर्किट लगा दे, अपर सर्किट में पचास हजार चला जाए, लेकिन फिर भी मैं सात हजार से ज्यादा लूज नहीं कर सकता हूं। और अगर आप यहां पे रेंज देखोगे तो इसकी रेंज फिर भी अच्छी आती है, इक्कीस हजार सात सौ से लगभग तेईस हजार तीन सौ की सोलह सौ पॉइंट की रेंज अभी भी निकल के आती है। और अगर उसके पहले VIX गिर जाती है एग्जिट पोल्स के बाद, पहले ही काट सकते हैं हम इसको, हम चार तारीख का भी वेट नहीं करेंगे। अगर पहले से इसमें VIX में बड़ी गिरावट आती है, इसमें अच्छा पैसा बन जाएगा, हम लेके चले जाएंगे, हमें इतना ज्यादा रिस्क लेने की भी जरूरत नहीं है। इस तरह की स्ट्रेटेजीज का हम यूज कर सकते हैं। मेरा उद्देश्य ये था कि आपको एक उदाहरण दूं कि किस तरह से रिसर्च करते हैं, डेटा कलेक्ट करते हैं, रिसर्च करते हैं, उसके बेसिस पे एक ओपिनियन बनाते हैं, अजम्पशंस लेते हैं, स्ट्रेटजीज बनाते हैं। स्ट्रेटजीज में भी किस तरह से STRATEGY को सिलेक्ट करते हैं, ना ही सिर्फ पूरा गेम सिर्फ कॉल या PUT लेने का है, लेकिन खुद को बचाना भी तो है। पैसा बचाना बाजार में ज्यादा जरूरी है पैसा कमाने से। पूरी दुनिया चर्चा कर रही है पैसा कमाने पे, नहीं बॉस, रिटेल ट्रेडर्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि यार हमारी इतनी मेहनत की कमाई, और रिटेल ट्रेडर के पास अंधा पैसा नहीं है जितना बड़ा अंधा पैसा इंस्टीट्यूशंस के पास है। हमें तो अपने एक एक पैसे को बचा के चलना पड़ेगा। इसीलिए जब आप बाजार में पैसे लगाओ ना, प्लीज बहुत केयरफुली लगाओ, बहुत केयरफुली अपनी पूरी एनालिसिस करो, जब तक आपको खुद पे पूरा भरोसा ना हो, किसी के कहने पे, किसी के कहने पे, किसी की बातों पर, किसी के और के रिसर्च पे कुछ मत करो। आप अपना दिमाग लगाओ और एक अपना सेटअप बनाओ, अपनी रिसर्च करने का तरीका खुद से बनाओ। आप जब तक खुद से मेहनत नहीं करोगे तो आपकी जेब में पैसा कैसे जाएगा। इसीलिए उम्मीद करता हूं ये ओवरऑल एनालिसिस आपको पसंद आई है, उम्मीद करता हूं ये इंफॉर्मेटिव रही होगी। मेरी बस आपसे यही रिक्वेस्ट रहेगी कि प्लीज इस इलेक्शंस पर अपने पैसे बड़ी संस्थाओं को ना दें, अंधाधुंध कॉल और PUT करके पैसे मत देना। होगा क्या, आप सही करोगे, बाजार ऊपर जा रहा होगा, आप कॉल भी ले लोगे, लेकिन क्या होगा, आपकी स्टॉप लॉस हिट हो जाएगी। आप कहोगे यार सौ रुपए पे कॉल खरीदी थी, सत्तर रुपए स्टॉप लॉस लगाया, पैंसठ पे आके मेरी स्टॉप लॉस हिट की, वही कॉल ऑप्शन तीन सौ तक चली गई। इस टाइप की कहानी हम कहते हैं ना, ये सर होगा। मैं बहुत ज्यादा चाहता हूं कि आप इस समय बच के रहो, क्योंकि चाहे आप कॉल लोगे, चाहे PUT लोगे, चाहे आपने सही डायरेक्शन पे भी लिया, आपकी स्टॉप लॉस कहीं से भी हिट हो सकती है, क्योंकि इतनी ज्यादा वॉलेटिलिटी है, बड़े प्लेयर्स दोनों साइड पे आपको काटने के लिए तैयार हैं। तो सिर्फ PUT और कॉल और एसएल्स आपको बचा नहीं पाएगी। तो प्लीज अपनी कैपिटल को प्रोटेक्ट करिए, या तो एफएनओ ट्रेडिंग कंप्लीटली अवॉइड कर दिए, दो दिन की बात है, या तो इक्विटी ट्रेडिंग में आ जाइए, पोजिशनल बेट्स करिए, बेस्ट तरीका है अगर आपको ट्रेड करना ही है तो। अगर इन दोनों चीजों से भी आप मानते नहीं हो और आपको कुछ ना कुछ करना ही करना ही करना ही करना ही है, आपने कसम खाई है, फिर आपको कुछ हेजिंग बेस्ड स्ट्रेटजीज का ही यूज करना पड़ेगा, वरना और कोई तरीका नहीं है सही से कैपिटल को बचा के सेफली ट्रेड करने का। उम्मीद करता हूँ ये एनालिसिस आपको पसंद है। अगर ऐसा है तो उसको लाइक करेगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा प्लीज। अगर आपको लगता है रिसर्च डीप थी तो आप अपने दोस्तों से भी शेयर करिएगा ताकि हमारी रीच थोड़ी बढ़ जाए। Thank you so much, I will see you again, take care.